हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप live class प्रॉपर अटेंड नहीं कर पा रहे या Live Exam अपने स्टूकेयर के ऐप से, आपको अपने स्कूल के ऐप से ये सारी चीज़ें प्रॉपर अटेंड करने के लिए सबसे पहले स्टडी जोन के ऑप्शंस पर जाना है। स्टडी जोन पर आपका नेम आएगा तो पर्टिकुलर केवल आपको अपने नेम पर ही क्लिक करना है और कहीं क्लिक नहीं करना है। जस्ट लाइक दिस, नाम पर आप क्लिक कर लेंगे, देन आपके स्कूल का नेम आ जाएगा और आप live class पर जाकर live class अटेंड कर सकते हैं और लाइव टेस्ट पर जाकर अपने लाइव टेस्ट भी अटेंड कर सकते हैं, अपने लाइव टेस्ट दे सकते हैं। इन अ केस आपका ऐप प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है तो आपको अपना ऐप को अपडेट करना होगा। उस ऐप को अपडेट करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है live class या Live Exam के लिए। तो सबसे पहले आपको सर्च करना है flipacademy। ये ऐप है flipacademy, आप देख लीजिए। अगर अपडेट आपके पे आ रहा है तो आप अपडेट कर लीजिए, मैंने अपने अपडेट कर लिया है। और आपको लेटेस्ट डेट देखना है कि कौन सी डेट है, तो ये अबाउट दिस ऐप का ऑप्शंस आ रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो, अ, लेटेस्ट अपडेट है वो 10 जून का है। तो ये 10 जून का अपडेट लेटेस्ट आपके फ़ोन में होना चाहिए। अगर 10 जून का ये डेट नहीं आ रही है तो आपको करना क्या होगा, उसके लिए आपको अपना एक फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना होगा। रीस्टार्ट करके आप आएंगे प्ले स्टोर पर, तभी आपका 10 जून शो कर जाएगा। इन अ केस रीस्टार्ट फ़ोन करने के बाद भी ये अपडेट शो नहीं कर रहा है प्ले स्टोर पर, तो आपको करना है अपने प्ले स्टोर पर जाना है, इस तरह से प्रेस करना है और इस आई पर चले जाना है। आई पर जाएंगे, देन स्टोरेज के ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर क्लियर कैश कर देना है, जो कैश मेमोरी है उसको क्लियर कैश कर देंगे। इसके बाद आप बाहर आ जाएंगे और आप प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर flipacademy टाइप करेंगे, एंटर करेंगे और अबाउट दिस ऐप में देखेंगे आपकी ये अपडेटेड डेट आ गई होगी और अपडेट का भी ऑप्शन आ रहा होगा आपके फ़ोन में। आप अपडेट कर लेंगे और आपकी ये सारी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएंगी। आप प्रॉपर live class और Live Exam अटेंड कर सकते हैं अपने स्कूल के ऐप से। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको flipacademy का ऐप को अपना अपडेट करना है। तो अपडेट करने की प्रोसेस आप समझ गए हैं, इसको अप्लाई कीजिए और जो भी प्रॉब्लम है वो आपकी रिजॉल्व हो जाएगी। Okay student, thank you.